नमस्कार, मैं हूँ अंकित कुमार सिंग और आप देख रहे हैं किसान तक और आप जैसा के देख रहे हूंगे कि बारिज की हलकी हलकी बुंदो के बीच हम आपके बीच मौझूद हैं बिहार के मौसरम के खबरों को लेकर तो आज दिन है सोंबार और आज राजधानी पटना समेत राजी के अन्य जिलों के लोगों की सुबह की शुरुवात बारिज के साथ होई है वहीज मौसम विभाग के पुर्वानुमान के नुसारगर बात करें तो मौसम विभाग ने बताया था कि तीन फरवली से राज में पच्छिमी विश्योप शक्रिय हुआ है जिसके बारसे चार और पांच फरवली को राजी के कई जिलों में हलकी से मध्यम बारिष देखने को मिल सकती है इसके बाद से चार फरवरी के दिन भी कई लाकों में बारिश हुई, वहीं सोम बार यानि कि पांच फरवरी के दिन भी राजी के कई लाकों में बारिश शुरू है, इसमें से राजधानी पतना भी सामिल है, वहीं पतना सहित राजी के करीब 18-19 जिलों में भी आज के दिन य वहीं अब जैसा देख सकते हैं कि लागतार बिहार में भी बारिश सुरू हुई है और जिसके बाद से नियुंतम तापमान में गिरावट देखने को मिल सकता है मौसम विभाग के अनुसार आने वाले दिनों में 2-4 डिग्री सेल्सियस तक नियुंतम तापमान में कमी देखन कर Go क्योंकि कि की वेज्यानिकों का कहना है कि अगर भारिश हो रही है विर भी फसल के लिए काफिनुप्सान देगा उन फॉस्मों के लिए जिन फसलों में अभी फूल आ रहे हैं क्योंकि बारिस होगा तो उससे फूल जड़ने की संभावन आयोगी और जिससे उत्पादन पर भी असर देखने को मिल सकता है तो यह था मौसम का हाल और यह भी है बिहार के बसंत्रितु में बारिस से जुड़ी होई खबरों की जानकारी आने वाले द कि और गैणी पतना समयत रजे के अनीलाकों में बारिष शुरू हो चुकि यह से जीनलाकों में बारिष शुरू हुई है जहां पर हमारे बादानित पली ुडागों ये भी जानकारी हम आपको के सांते पर लगातार देते रहेंगे तब तक के लिए पूरी टीम को देज़े जाज़ा नमस्क्राइब